नमस्कार दोस्तों, आज हम काफी समय के बाद सीपीआई के बारे में बात करेंगे, consumer price index, क्योंकि आपको याद होगा पिछले कई महीनों से जो सीपीआई का आंकड़ा है वो आरबीआई के कंफर्ट लेवल से काफी ऊपर चल रहा था। आरबीआई का जो कंफर्ट लेवल है वो है आपका दो परसेंट से लेकर छह परसेंट के बीच में, फोर परसेंट एवरेज के आसपास होना चाहिए, लेकिन ये सेवन परसेंट से ऊपर चल रहा था, जिसको लेकर आरबीआई को डर था कि अगर आगे आने वाले समय में भी अगर इसी तरह से रहा तो कहीं ना कहीं आरबीआई ने इकोनॉमी के अंदर ग्रोथ को बढ़ाने के लिए जो स्टेप लिए हैं, जो लिक्विडिटी फ्लश की हुई है इकोनॉमी के अंदर, उसको यहां पर वापस से रिवर्स ना करना पड़ जाए, क्योंकि बहुत ज्यादा इन्फ्लेशन इकोनॉमी के लिए अच्छा नहीं होता है। तो कहीं ना कहीं यहां पर आप देख सकते हो retail inflation eases to four point five nine percent. तो यहां पर एक, एक ड्रास्टिक फॉल हमें देखने को मिला है। इसका कारण क्या है? क्योंकि बताया जा रहा है कि वेजिटेबल प्राइसेस जो है वो क्रैश हुए हैं एक तरह से। कितना क्रैश हुआ है, क्यों हुआ है, हर एक चीज को हम देखने की, समझने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों इन्फ्लेशन क्या होता है, आई थिंक कि हमने कई बार डिस्कस किया हुआ है। It is simply a general and sustained increase in overall price level of goods and services. तो ध्यान रखिएगा, एक बास्केट ऑफ गुड्स को यहां पर मेजर किया जाता है कि कितना उसमें गिरावट और यहां पर जो है बढ़ोतरी देखने को मिली है उसके प्राइसेस में। और अगर यहां पर ज्यादा प्राइसेस बढ़ते हैं, एक सस्टेन इंक्रीज हमें देखने को मिलता है, उसी को हम कहते हैं इन्फ्लेशन। तो यहां पर ये जो इन्फ्लेशन का आंकड़ा है दोस्तों, इसलिए इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि जो सरकार है, आरबीआई है, वो अपनी फिस्कल पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी कहीं ना कहीं इसके आधार पर रखती है। क्योंकि अगर बहुत ज्यादा इन्फ्लेशन है तो सरकार यहां पर खर्च करना थोड़ा सा कम कर देती है, आरबीआई कॉन्ट्रैक्शनरी मॉनेटरी पॉलिसी की तरफ चली जाती है। जहां तक इन्फ्लेशन की बात है दोस्तों, तो दो, दो सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, एक होता है डब्ल्यूपीआई और दूसरा होता है consumer price index सीपीआई। तो डब्ल्यूपीआई बेसिकली जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, होलसेलर्स हैं, उनके बीच में कितना प्राइस है उसको दर्शाता है। लेकिन जो कंज्यूमर प्राइस है उसमें यहां पर यह होता है कि जो हम और आप जब मार्केट में जाकर खरीदते हैं किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज को, उसके लिए हम कितना पे कर रहे हैं, तो consumer price index. तो ध्यान रखिएगा, पहले आरबीआई जो है wholesale price index को देखती थी, लेकिन पिछले पांच छह वर्षों से यहां पर सिर्फ consumer price index को देखा जाता है जब भी मॉनेटरी पॉलिसी बनाती है आरबीआई। और यहां पर आप डिफरेंस भी देख सकते हो, जो डब्ल्यूपीआई है वो रिलीज किया जाता है office of economic adviser, that is ministry of commerce and industry के अंदर। जो सीपीआई है वो एनएसओ के द्वारा रिलीज किया जाता है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, जो कि आता है ministry of statistics and programme implementation के अंदर। इसके अलावा आपको यह भी याद रखना है कि डब्ल्यूपीआई के अंदर सिर्फ गुड्स को यहां पर लिया जाता है, सर्विसेज को काउंट नहीं किया जाता है। सीपीआई में दोनों को लिया जाता है। यहां पर डब्ल्यूपीआई में टोटल 697 आइटम्स को कवर किया जाता है, इसके अंदर देखा जाता है कितने प्राइसेस चेंज हुए हैं, उसी को हम डब्ल्यूपीआई कहते हैं। सीपीआई के अंदर रूरल बास्केट अलग है, अर्बन बास्केट अलग है। बेस ईयर ध्यान रखिएगा दोनों के अलग हैं, दो, दो हज़ार ग्यारह बारह है डब्ल्यूपीआई का, सीपीआई का 2012 है। डोंट वरी, बहुत ही जल्दी आई थिंक ये, ये बेस ईयर चेंज हो जाएगा। आई थिंक 2016-17 इसी के आसपास रहने वाला है। ये जैसे ही आएगा नोटिफिकेशन मैं आपको बता दूंगा। जहां तक कैटेगरीज का सवाल है दोस्तों, ये आप देख सकते हो ये wholesale price index है। इसमें तीन मेन चीजों को देखा जाता है, जो प्राइमरी आर्टिकल्स जिसको फूड आर्टिकल्स कहते हैं, इसके अलावा fuel and power, manufactured products, इन्हीं तीन मेन चीजों को यहां पर देखा जाता है जब wholesale price index find out करते हैं। लेकिन सीपीआई में जैसा कि आप देख सकते हो जो सर्विसेज हैं वो भी आ जाता है, ट्रांसपोर्टेशन, एजुकेशन, ये सारी चीजें आपको सीपीआई के अंदर देखने को मिलेगी। तो सीपीआई कह सकते हो आप एक ज्यादा बेहतर तरीका है यहां पर इन्फ्लेशन को मेजर करने का। ऑल्दो यहां पर जो डब्ल्यूपीआई है उसका एक अलग रोल है, इसका मतलब ये नहीं हुआ कि डब्ल्यूपीआई का ऐसा कोई रोल नहीं है, लेकिन इसका एक अलग रोल होता है, किसी और चीज में हम देखते हैं। अब देखते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है, थोड़ा सा बेसिक्स आपने जान लिया। तो रिटेल इन्फ्लेशन जो है, जब मैं रिटेल इन्फ्लेशन कहता हूं इसका सिंपल अर्थ है सीपीआई की हम बात कर रहे हैं, consumer price index की बात कर रहे हैं। ये दिसंबर का जो आंकड़ा गया है, दिसंबर 2020 का, ये ड्रास्टिक फॉल यहां पर हमें देखने को मिला है ड्यू टू वेजिटेबल प्राइसेस में एक क्रैश हुआ है। तो यहां पर consumer price index कितना आया है, 4.59% दिसंबर 2020 में। इसके पहले का अगर आप महीने का आंकड़ा देखोगे तो ये 6.93% मतलब 7% के आसपास था नवंबर 2020 में। ये आपका गिरकर दिसंबर 2020 में कितना हो गया है, 4.5% के आसपास। और यहां पर आप इसका प्रॉपर आंकड़ा देख सकते हो। इनफैक्ट आप जनवरी से लेकर 2011 से लेकर अगर आप यहां पर देखिए तो आपको ये क्लियरली देखने को मिलेगा कि 2014-15 के बाद से जो इन्फ्लेशन दर है दोस्तों वो हमारा 4% के आसपास ही था। इनफैक्ट 3 से 4% के आसपास अक्सर आपको देखने को मिलता था। लेकिन पिछले एक वर्ष में स्पेशली जो पैंडेमिक का ये पूरा दौर रहा है, आप यहां पर देख सकते हो जनवरी 2020 के आसपास से 7%, सेवन एंड हाफ परसेंट इसी के आसपास आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन अचानक से देखिए यहां पर गिरावट हो रही है। इनफैक्ट मैं आपको यहां पर और अच्छे से दिखाता हूं, पिछला जो एक साल रहा है आपका, पिछले दिसंबर, दिसंबर 2019 से लेकर दिसंबर 2020 के बीच में आप क्लियरली देख सकते हो 7%, सेवन एंड हाफ परसेंट, सिक्स एंड हाफ परसेंट यही आपको देखने को मिलेगा। तो आप यहां पर देखिए पहली बार पिछले एक डेढ़ साल में आपको सबसे निचला स्तर देखने को मिल रहा होगा 4.59%। तो यहां पर आरबीआई के लिए गुड न्यूज है। क्यों गुड न्यूज है? क्योंकि मैंने आपको बताया मॉनेटरी पॉलिसी की जो कमेटी होती है उनका मैंडेट है, यहां पर लॉ के आधार पर बताया गया है कि उनको इन्फ्लेशन जो है भारत के अंदर कितना रखना चाहिए, 4% एवरेज में रखना चाहिए। एक, एक यहां पर रेंज दे दी गई है कि प्लस और माइनस टू हो सकता है, मतलब कि 2% से लेकर 6% के बीच में ही होना चाहिए, इससे बहुत आगे नहीं होना चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि कम भी होगा तो भी हमारे इकोनॉमी के लिए अच्छा नहीं है। क्योंकि कई लोग क्वेश्चन करते हैं कि सर कम क्यों नहीं हो सकता है, तो देखो सिंपल सा चीज है, अगर आप मैन्युफैक्चरर हो, अगर आप कोई चीज बेच रहे हो और मार्केट में उसका दाम नहीं बढ़ रहा है, तो आप क्या इंटरेस्टेड होगे? आप अपनी लेबर्स जो वर्कर्स काम कर रहे हैं उनकी तो सैलरी बढ़ानी है, तो आप कैसे बढ़ाओगे? तो यहां पर थोड़ा इन्फ्लेशन अच्छा होता है इकोनॉमी के लिए, ध्यान रखिएगा।
तो यहां पर आप देख सकते हो पिछले 15 महीने में ये सबसे लोएस्ट स्तर पर आ गया है। तो आरबीआई के लिए क्यों अच्छी बात है, क्योंकि आरबीआई को डर था कि अगर ये लगातार 6-7% बना रहेगा तो आपने जो पढ़ा होगा रेपो रेट के बारे में, तो रेपो रेट को लगातार पिछले कई समय से नीचे किया गया है। अगर ये इतना ही बना रहता तो रेपो रेट और बाकी के जो कॉन्ट्रैक्शनरी मॉनेटरी पॉलिसी है उसको देखना पड़ता, मतलब कि रेपो रेट बढ़ जाता जिसकी वजह से लिक्विडिटी कम करनी पड़ती। तो अगेन ये हमारे ग्रोथ के लिए अच्छा नहीं होता। ऑलरेडी आपको पता है कि इकोनॉमी के अंदर एक काफी बड़ी गिरावट आई है यहां पर जीडीपी को लेकर। फर्दर अगर हम लिक्विडिटी को कम कर देते हैं तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहां पर आरबीआई के लिए रिलीफ की बात है, गुड न्यूज है, ये आप कह सकते हो। इसके अलावा मैं आपको कई सारे डिफरेंट नंबर्स भी बता देता हूं, क्योंकि मैंने वेजिटेबल प्राइसेस के बारे में स्पेशली बात किया था। तो सबसे पहले आप फूड एंड बेवरेजेस के बारे में देखिए, ये 16 महीने के लोएस्ट स्तर पर आ गया है। आप देख सकते हो नवंबर में कितना इन्फ्लेशन था, सिर्फ फूड एंड बेवरेजेस में 8.76%, दिसंबर में कितना हो गया है 3.87%। यहां पर अब हम वेजिटेबल इन्फ्लेशन की बात करें, देखिए सबसे बड़ा आपको अंतर यहीं पर देखने को मिलेगा। क्या आपको पता है कि नवंबर के महीने में, नवंबर अभी जो 2020 का नवंबर गया है दो महीने पहले, 15% की पॉजिटिव इन्फ्लेशन थी, मतलब कि यहां पर इन्फ्लेशन हुआ था, ज्यादा प्राइस बढ़ा था 15% के हिसाब से, वेजिटेबल की मैं बात कर रहा हूं। लेकिन दिसंबर में आप देखिए कितना हो गया है, नेगेटिव में गया है ये 10.4%, मतलब आप 25% का गैप देख सकते हो। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि वेजिटेबल प्राइसेस में क्रैश देखने को मिला है, जिसका ओवरऑल इंपैक्ट आपको इन्फ्लेशन के नंबर में देखने को मिल रहा होगा 4.59%। इसके अलावा कोर इन्फ्लेशन का डेटा आप देख सकते हो, कोई बहुत ज्यादा अंतर नहीं है, ये आपका 5.34% है, उसके एक महीने पहले कितना था 5.56%। अब कोर इन्फ्लेशन क्या होता है, कई लोग सवाल कर सकते हैं। तो देखो कोर इन्फ्लेशन का सिंपल अर्थ है कि जो भी इन्फ्लेशन है, ये जो आपका आंकड़ा आया है अभी 4.59% का, इसमें से जब हम फूड और फ्यूल को निकाल देते हैं तो ये आपका कोर इन्फ्लेशन बन जाता है। फूड और फ्यूल क्यों निकालते हैं? क्योंकि फूड और फ्यूल माना जाता है बहुत ही ज्यादा वॉलेटाइल आपके कमोडिटीज होते हैं, तो प्राइसेस ऊपर नीचे बहुत ज्यादा होते हैं, तो इसकी वजह से ओवरऑल इन्फ्लेशन पर इंपैक्ट होता है। इससे अच्छा है कि हम कोर इन्फ्लेशन को देखना चाहिए, कोर इन्फ्लेशन और ज्यादा सही पिक्चर हमें प्रेजेंट करता है। तो कोर इन्फ्लेशन आपका लगभग सेम ही है, तो अभी भी हमें यहां पर कम करने की जरूरत है। इसका मतलब ये नहीं कि एक्चुअल में इन्फ्लेशन कोई बहुत कम हो गया है, क्योंकि मैंने आपको बताया जो फूड के प्राइसेस हैं दैट इज वेजिटेबल, यहां पर बड़ी गिरावट हुई है। जैसे कि आप देख सकते हो यहां पर ये इंडेक्स है जो कि मेजर करता है अलग अलग सब्जियों के दाम, अनियन हो गया, पटैटो हो गया, टोमेटो हो गया, ये सभी के आप दाम देख सकते हो पिछले 6-7 महीने से लगातार बढ़ रहे थे, लेकिन अचानक से दिसंबर के महीने में आपको यहां पर गिरावट देखने को मिल रही होगी। तो कंक्लूजन में दोस्तों यहां पर हम कह सकते हैं कि अभी के लिए एक महीने में हमें एक टेम्पररी आप कह सकते हो कि जो प्राइसेस हैं वो नीचे देखने को मिल रहा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आगे आने वाले समय में ये वापस से छह परसेंट, सेवन परसेंट नहीं हो सकता, क्योंकि आपको ध्यान रखना होगा जैसे जैसे इकोनॉमी ग्रो कर रही है, ऑयल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं। ऑलरेडी आपने देखा होगा मैंने वीडियो बनाया था पेट्रोल डीजल के प्राइसेस ऑल टाइम हाई पर चल रहा है, तो अगर उसके प्राइसेस बढ़ते जाएंगे तो डेफिनेट सी बात है इसका फर्दर इंपैक्ट आपको इन्फ्लेशन पर दिखेगा। इसके अलावा जो नॉन पेरिशेबल फूड प्राइसेस हैं उसके भी दाम आपको बढ़ते हुए देखने को मिले। तो अगर ये ऐसे ही चलता रहा तो कहीं ना कहीं आगे प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहां पर सेंट्रल बैंक को बहुत ज्यादा रिलीफ लेने की आवश्यकता नहीं है। लेट्स सी कि आगे क्या होता है, बट अभी के लिए प्राइसेस जो इन्फ्लेशन का आंकड़ा है वो कम हुआ है, वो एक अच्छी बात आप कह सकते हो इकोनॉमी के लिए ओवरऑल। जाने से पहले दोस्तों मैं आपके लिए एक क्वेश्चन लाया हूं, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं इन्फ्लेशन से रिलेटेड, जहां पर आपको डिमांड पुल इन्फ्लेशन के बारे में भी देखने को मिल रहा होगा। तो एक एक वर्ड को यहां पर ध्यान से पढ़ना और इसका जो राइट आंसर है मुझे दीजिए। मैं जो इसका राइट आंसर है अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो तो इसका करेक्ट आंसर और एक्सप्लेनेशन दोनों आपको टेलीग्राम से तो मिल ही जाएगा। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं इंस्टा में, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.